नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Education for you में। मेरा नाम है आशीष चौरसिया और दोस्तों आज हम यहाँ पर जीन पियाजे, कोहलबर्ग और वाइगोत्सकी के से संबंधित हम कुछ ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहे हैं जो कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन में देखने को मिलते ही हैं। आपसे कहूँगा कि वीडियो को पूरा देखना, बहुत कम समय में हम आपको बहुत अच्छे क्वेश्चन और ऐसे क्वेश्चन जो एग्जामिनेशन में आएंगे वो करा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का दोस्तों पहला क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व क्या नहीं है? तो दोस्तों जवाब सही होगा इसका सामाजिक संरचना। सामाजिक संरचना जो है दोस्तों ये पियाजे जी के अनुसार बौद्धिक विकास के निर्धारक तत्व में नहीं आते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं, पियाजे के अनुसार कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन आरंभ कर देता है? तो दोस्तों उस अवस्था का नाम है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे यहाँ पर, पियाजे जी के अनुसार विकास की पहली अवस्था जन्म से दो वर्ष की आयु के दौरान बच्चा खाली स्थान सबसे बेहतर तरीके से सीखता है। दोस्तों जन्म से दो वर्ष तक की जो अवस्था है पियाजे जी के अनुसार इसे हम इंद्रिय गामक अवस्था के नाम से जानते हैं और इसमें बच्चा जो होता है अपनी इंद्रियों का प्रयोग करना बेहतर तरीके से सीखता है। आंख, कान, नाक आदि का प्रयोग करना बच्चा जो होता है सीखता है। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन जो कहता है दोस्तों यहाँ पर, नैतिक दुविधा एवं नैतिक तर्कण को किस मनोवैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया हुआ है? दोस्तों आपने नैतिक विकास का सिद्धांत पढ़ा होगा तो वो लॉरेंस कोहलबर्ग का है। ये चीजें बिल्कुल आप लोग याद रखना, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आगे चलेंगे दोस्तों यहाँ पर तो कहा जा रहा है यहाँ पर जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की खाली स्थान में बच्चे आंख, कान और नाक से सोचते हैं। तो दोस्तों ये अवस्था होगी संवेदी प्रेरक अवस्था, जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था होती है और जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाओं में से पहली अवस्था है। ये चीजें बिल्कुल याद रखना दोस्तों, बार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। और मैं कहना चाहूँगा दोस्तों अभी अगर तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आज आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं। और वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, पूरा अगर आप देखते हो तो लगभग आज यहाँ से ना कुछ नंबर पक्के करके आप जाने वाले हैं। आगे चलेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन क्या कहता है यहाँ पर, कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्नों के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो कोहलबर्ग है उनका जो नैतिक विकास का सिद्धांत बताता है कि बच्चा जब सही और गलत के बारे में निर्णय लेने लग जाता है तो उसे दोस्तों हम नैतिक तर्कण कहते हैं। क्या कहते हैं? नैतिक तर्कण कहते हैं, याद रखिएगा। आगे चलेंगे दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन को लीव करेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे। कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कैसे कर सकता है? दोस्तों जब एक बच्चों में नैतिक चर्चाओं में आपको शामिल करना होगा बच्चों को, तभी क्या होगा, बच्चों के अंदर नैतिकता का विकास होगा। ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्याजे के अनुसार मूर्त संक्रियाओं का स्तर किस अवधि में घटित होता है? तो दोस्तों जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है वो सात वर्ष से ग्यारह वर्ष तक मानी जाती है। ये चीज़ें बिल्कुल आप याद रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्याजे जी के अनुसार औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बालक की किस आयु या किस अवधि तक मानी जाती है? तो दोस्तों ये मानी जाती है ग्यारह से पंद्रह वर्ष की अवधि तक ये मानी जाती है। बिल्कुल आप इसे नोट डाउन करें। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत एवं उनके विभिन्न स्तरों के अनुसार कौन सा सोपान उनके द्वारा प्रतिपादित नहीं है? तो दोस्तों इसके लिए सही जवाब होगा व्यक्तित्व और विनियम अभिमुखता, इसका सही जवाब होगा। और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन क्या होते हैं अक्सर एग्जामिनेशन में दोस्तों बनते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में लोगों की आशा तथा इच्छाएं पूरी करने के संदर्भ में सही और गलत का निर्णय कर लेता है? तो दोस्तों ये उनकी अवस्था के अनुसार अवस्था नंबर तीन है। अवस्था नंबर कौन सी है दोस्तों? तीन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आता है, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की मूर्त संक्रियात्मक अवस्था किस योग्यता द्वारा लक्षित नहीं होती है? तो दोस्तों मानसिक द्वंद्व, मानसिक द्वंद्व के द्वारा ये लक्षित नहीं होती है। नोट डाउन करना है इस क्वेश्चन को। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर कोहलबर्ग के नैतिक विकास के चरण का लक्षण है। दोस्तों इसके लक्षण है सभी संस्कृतियों से संबंध चरणों की सार्वभौम श्रृंखला। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और एग्जामिनेशन में बन भी सकता है। आगे चलेंगे दोस्तों, वाइगोत्सकी के सामाजिक संस्कृति सिद्धांत पर आधारित है। तो दोस्तों ये है पारस्परिक शिक्षण, पारस्परिक शिक्षण आधारित है। नोट डाउन करना है इस चीज को। आगे चलेंगे दोस्तों, हम यहाँ पर कोहलबर्ग का विकास का सिद्धांत संबंधित है। तो दोस्तों ये संबंधित है आपके नैतिक विकास से। किससे संबंधित है? नैतिक विकास से। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ये जो क्वेश्चन मैं आपको बताने जा रहा हूँ it's very very important. Lawrence Kohlberg के द्वारा प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे किन चरणों का अनुसरण करते हैं? तो दोस्तों जो प्राथमिक स्कूल के जो बच्चे होते हैं वो व्यक्तिता और विनियम और आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण का पालन करते हैं। ये चीजें आप नोट डाउन करना। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर वाइगोत्सकी बच्चों के सीखने में किस कारक को महत्वपूर्ण बल देते हैं? तो दोस्तों वो है सामाजिक कारक पर। वाइगोत्सकी जो है वो उनके सामाजिक कारक पर सीखने पर ना महत्वपूर्ण बल देते हैं। नोट डाउन करना है इस चीज़ को। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार सीखने का मतलब ज्ञान का निर्माण करना है? तो ऐसा कहना है जीन पियाजे जी का। किसका कहना है दोस्तों? जीन पियाजे जी का कहते हैं कि सीखने का मतलब क्या है, ज्ञान का निर्माण करना है। नोट डाउन इसे भी कर सकते हैं आप। आगे चलेंगे, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? तो दोस्तों विद्यालय और कक्षा में। अगर कुछ लोगों ने खेल का मैदान पढ़ रखा है अरिहंत की बुक से, तो दोस्तों इसे चेंज कर लेना, विद्यालय एवं कक्षा में इसका सही जवाब आपको मिलेगा। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर प्याजे जी के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? तो दोस्तों वो होती है संवेदी प्रेरक चरण पर जो होता है वस्तु स्थायित्व को जो बच्चा होता है ये शो करने लग जाता है, जो पहली अवस्था होती है। नोट डाउन करना। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाह्य कारक द्वारा निर्धारित होती है? तो दोस्तों पूर्व पारंपरिक अवस्था जो होती है इस अवस्था में नैतिकता बाह्य कारकों के द्वारा निर्धारित होती है। ये चीजें वेरी इंपॉर्टेंट है। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर जीन पियाजे जी के द्वारा संरक्षण में प्रत्यय से तात्पर्य क्या है? दोस्तों जवाब होगा इसका, कुछ भौतिक गुणधर्म वही रहते हैं चाहे बाहरी आकृति बदल जाए। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा ऑड है, पर ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं। दोस्तों कोहलबर्ग ने क्या प्रस्तुत किया हुआ है ये भी आप बिल्कुल नोट डाउन कर लेना। कोहलबर्ग ने क्या प्रस्तुत किया हुआ है तो आपको बताना चाहूंगा, नैतिक विकास का तर्कण जो है ये कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किया हुआ है। नोट डाउन आप इस चीज को कर सकते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन लेकर चलूं आपको मैं यहाँ पर, तो मानसिक संरचना जो चिंतन के निर्माण के प्रखंड है, इसके लिए पियाजे ने किस शब्द का प्रयोग किया हुआ है? तो दोस्तों स्कीमा अवधारणा का प्रयोग जीन पियाजे जी ने इसके लिए किया हुआ है। याद रखना, मानसिक संरचना चिंतन का निर्माण के प्रखंड है, इसके लिए जो है जो है स्कीमा का प्रयोग दोस्तों यहाँ पर किया गया है। अब दोस्तों आगे हम चले यहाँ पर, तो अमूर्त वैज्ञानिक चिंतन के लिए क्षमता का विकास अवस्थाओं में से किसकी एक विशेषता है? तो दोस्तों ये अमूर्त वैज्ञानिक चिंतन की जो विशेषता होती है वो औपचारिक संज्ञानात्मक अवस्था की विशेषता होती है। नोट डाउन आप इसे भी कर सकते हैं। आगे चलेंगे दोस्तों, पियाजे जी के अनुसार दो से सात वर्ष के बीच एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की अवस्था में होता है। तो दो से सात वर्ष दोस्तों होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन कहता है वाइगोत्सकी तथा प्याजे के परिप्रेक्ष्य में एक प्रमुख विभिन्नता क्या है? दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर भाषा एवं चिंतन के बारे में उनका दृष्टिकोण जो है अलग अलग है वाइगोत्सकी और जीन प्याजे जी का। आगे चलेंगे यहाँ पर तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या कहता है, जीन प्याजे जी के सिद्धांत के अनुसार कौन सा कारक व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? तो वो है भाषा। भाषा जो है जीन प्याजे जी मानते हैं कि उनके संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा। लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है? तो दोस्तों ये स्तर नंबर वन होगा। क्या होगा? ये स्तर नंबर वन होगा। आगे चलेंगे यहाँ पर अगला क्वेश्चन अगर हम देखें तो यहाँ कहा जा रहा है वाइगोत्सकी के सामाजिक संस्कृति सिद्धांत के अनुसार, दोस्तों जवाब इसका होगा संस्कृति और भाषा विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये जवाब बिल्कुल सही होगा और इसके आगे की क्वेश्चन हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में। दोस्तों एक अंतिम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, वाइगोत्सकी के सिद्धांत में विकास के किस पहलू की उपेक्षा की जाती है? तो वो है नैतिक की। अब दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना और साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा रात नौ बजे LIVE CLASS जरूर ज्वाइन करिए जो सभी TET के लिए हो रही है अभी, और पीडीएफ पाने के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए जिसका लिंक नीचे दिया गया है। आप सिंपली प्ले स्टोर में जाकर टेलीग्राम डाउनलोड करो और इसके नीचे दिया गया लिंक में क्लिक करो, आपको सारे पीडीएफ सारे नोटिफिकेशन बिल्कुल फ्री में मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.